हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका BITCOIN duniya में। तो दोस्तों, आज से तीन दिन पहले मैंने आप लोग को एक वीडियो बना दिया था और इसमें मैंने आप लोग को बोला था कि आप लोग का crypto tax से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस हैं इस वीडियो के नीचे कमेंट करेगा, उसका मैं नेक्स्ट वीडियो में जवाब देने की कोशिश करूंगा। और आज की वीडियो स्पेशली इसीलिए है, आज आप लोग ने जो भी क्वेश्चन इस वीडियो के नीचे किया था उसका जवाब मैं इस वीडियो में दूंगा। बाकी आप लोग अगर Indian crypto tax law के बारे में जानना है कि क्या क्या इसमें चीज़ें लेके आई गई हैं तो आप इस वीडियो को जाकर देख सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, ठीक है। इसके बारे में आप लोग को इन्फॉर्मेशन होना चाहिए, ठीक है। तो चलते हैं सारे क्वेश्चन के ऊपर, कौन कौन से आप लोग ने क्वेश्चन किए हैं और उसका मैं जवाब देता हूं। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है दोस्तों आशीष रंजन जी का है। इनका यही कहना है कि क्या हम जो फॉरेन एक्सचेंज पे ट्रेड करते हैं तो ये जो tax रूल है ये एप्लीकेबल नहीं होगा। और हमारा जो थंबनेल है स्पेशली मैंने जो है इसीलिए बनाया हुआ है कि इस तरह के जो क्वेश्चन है बहुत ज़्यादा आए हुए हैं कि हम अगर डेस्क पे ट्रेड करते हैं या जो फॉरेन एक्सचेंज पे ट्रेड करते हैं तो वहाँ पे हमको जो है 30% tax नहीं देना पड़ेगा। और इस तरह की बहुत सारे ऐसे वीडियो भी देखने को मिले हैं कि भाई अगर आपको tax से बचना है तो आप जो है इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, इस तरह से आप अपने tax को बचा सकते हैं। तो आपसे मैं कहूँगा दोस्तों, ये जो ट्रिक था, ठीक है, ये जो तरीका था, ये तब अप्लीकेबल होता है जब गवर्नमेंट इसके ऊपर जो है डाउटफुल रहती या जो है ये आ, जो रूल है वो लेके नहीं आए होती, ठीक है। तो हम जो है ये मान के चलते भाई बस ओनली indian एक्सचेंजों पे जो है tax लगेगा, हम जो है फॉरेन एक्सचेंज पे या जो है डेस्क पे जाके ट्रेड कर सकते थे, क्योंकि बहुत सारे ऐसे एक्सचेंज हैं जहाँ पे हमको केवाईसी की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे गवर्नमेंट ने साफ साफ कह दिया कि अगर आप जो है crypto से किसी भी प्रकार का profit करते हैं तो उस पर आपको जो है tax देना पड़ेगा, ठीक है। तो आपसे मैं कहूँगा कि आप इन सब चक्करों में मत पड़िए, ये सेम उसी प्रकार है। आपको पता है कि आप किसी भी प्रकार का income करते हैं, 2.5 लाख, 5 लाख, 10 लाख, 15 लाख, तो आप जिस भी स्लैब के अंदर आते हैं उस पर आपको जो है tax पेमेंट करना पड़ेगा। लेकिन india में जो है बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो दस लाख, 15 लाख, 20 लाख तक income करते हैं बहुत सारे ऐसे बिजनेसेस से, लेकिन वो जो है income tax नहीं भरते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब है कि गवर्नमेंट जो है सीधे जाकर उनको पकड़ लेती है, गवर्नमेंट की नज़र में वो नहीं होते, क्योंकि इतनी जनता है कि गवर्नमेंट सबके ऊपर जो है नज़र बना के नहीं रह सकते। लेकिन दोस्तों जब भी गवर्नमेंट की उस व्यक्ति के ऊपर नज़र पड़ती है तो गवर्नमेंट उसके ऊपर कार्रवाई करती है, उसको पेनाल्टी डालती है और जो भी tax रहता है उस पर जो है इंटरेस्ट भी लेती है, ठीक है। तो इसी वजह से कहूँगा दोस्तों, अगर हम जो है इस तरह का काम करेंगे और इन फ्यूचर जो है अगर गवर्नमेंट का नज़र हमारे जो भी ट्रेड है हमने फॉरेन एक्सचेंज पे या जो डेस्क पे रखा हुआ है, क्योंकि दोस्तों अगर मुझे बोल दिया जाए कि आपको मैं देखूँ कि भाई कहाँ कहाँ आपने जो अपना फंड रखा है, तो मैं बहुत ही सिंपली निकाल के रख दूंगा कि आपने जो है कहाँ कहाँ जो है अपने indian एक्सचेंज से जो है फंड ट्रांसफर किया है या कहाँ कहाँ आप जो है ट्रेड कर रहे हैं। नॉर्मल सी बात है, हम लोग उसको निकाल सकते हैं। उसी में इसी प्रकार से आने वाले समय अगर गवर्नमेंट इस तरह की कार्रवाई करती है तो वो कहीं ना कहीं आप लोग हार्मफुल हो सकता है। तो आप जो भी profit कहीं से भी बना रहे हैं, चाहे indian एक्सचेंज हो, चाहे फॉरेन एक्सचेंज हो, चाहे डेस्क हो, तो उसका हिसाब रखिए और गवर्नमेंट को उसके सामने लेके आइए और उसके ऊपर tax पेमेंट करिए। अभी तक का जो रूल है उसको फॉलो जरूर करिए, ठीक है। सेकेंड जो क्वेश्चन दोस्तों, 30% tax जो 1 ईयर का लगेगा उसको कैसे कैलकुलेट करेगा, कौन कैलकुलेट करेगा। और फ्यूचर ट्रेड में तो बहुत सारे जो फ्रिक्वेंसी ट्रेड होता है तो साल भर में पता नहीं कितने ट्रेड हो जाएंगे।
तो दोस्तों इस रूल के बाद तो ये तो कंफर्म हो गया कि जो डेली ट्रेड करते थे हम लोग वो जो है बंद हो जाएगा, क्योंकि अगर ये जो 1% TDS काटने की बात कही गई है एवरी ट्रेड पे, तो वो अगर हम लोग जो है 100 ट्रेड लेते हैं तो वो हमारा जो नुकसान में ही कहीं कहीं ना कहीं जो हम लोग नुकसान में ही चले जाएंगे। अगर भले हमको profit एंड loss ना हो, लेकिन उस TDS की वजह से हमारा जो पूरा प्रिंसिपल अमाउंट है वो चला जाएगा। इस वजह से जो डेली ट्रेड है वो बंद होगा। हम लोग जो है छः महीने या एक साल के लिए जो है किसी भी कॉइन को बाय करके हमको होल्ड करना पड़ेगा, ठीक है। सेकेंड यहाँ पे आपने जो क्वेश्चन किया है कि 30% tax 1 ईयर का कैसे कैलकुलेट होगा, तो ये आपको खुद ही जो अपना हिसाब रखना पड़ेगा कि भैया मैंने जो है ये ट्रेड लिया है, इतना मुझे profit हुआ है और इस पे जो है मुझे इतना tax पेमेंट करना पड़ेगा। loss अगर हुआ है तो उसको आप जो है भूल जाइए। थर्ड जो क्वेश्चन दोस्तों, ये जो पहले का जो profit है उस पर tax देना होगा। ये जो क्वेश्चन आपसे मैं कहूँगा दोस्तों, देखिए ध्यान से इसको समझिएगा, मैं बार बार समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि अगर आपका जो है अमाउंट 1 लाख, 1.5 लाख, 2 लाख के आसपास है और उस पर आपको profit हो रहा है अभी इस समय, ठीक है, 1 अप्रैल से पहले, तो आप उस पर profit बुक कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको जो है आप tax स्लैब में आते ही नहीं है तो आपको tax पेमेंट नहीं करना पड़ेगा। लेकिन अगर यही आप जो है 1 लाख का अमाउंट लेके रखे हुए हैं, 1.5 लाख के करीब आपका मतलब 50% के profit हो रहा है, तो आप जब 1 अप्रैल के बाद इसको सेल करेंगे तो उस पर आपको 30% tax पेमेंट करना पड़ेगा। तो ये तरीका है, आप जो है tax से बच सकते हैं कि आप जो है उसको पहले ही बुक कर लीजिए। अगर loss हुआ है तब तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, उस पर आपको कोई tax देने की जरूरत नहीं है। और अगर अभी आप loss में भी हैं तो मैं तो यही कहूँगा सेल करने की जरूरत नहीं है। इन फ्यूचर जब भी आपका जो है profit में जाता है तो आप सेल करके वहाँ पे आप अपना जिस भी प्राइस पे आपने बाय किया है उस पर आप जो है अपना tax बुक कर सकते हैं, मतलब उस पर आप जो है अपना tax पेमेंट कर सकते हैं जिस भी प्राइस से आपने बाय किया था और जितना आपको profit हो रहा है। यहाँ पे जो है सेकंड जो क्वेश्चन है, पीयर टू पीयर पर भी tax लगेगा क्या, बाइनेंस और वज़ीरएक्स दोनों पे बताओ। आप कोई भी cryptocurrency बाई करके सेल कर रहे हैं उस पर अगर आपको profit हो रहा है तो उस पर आपको tax पेमेंट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैंने आप लोगों को बताया कि बैंक ट्रांसफर से कोई मतलब नहीं है कि आप जो है बैंक में कितना पैसा ट्रांसफर कर रहे हैं। आप कोई भी cryptocurrency बाई या सेल कर रहे हैं तो उस पर अगर आपको profit मिला तो उस पर tax लगेगा, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन यहाँ पे दोस्तों कि जो आईएनआर बैंक में ट्रांसफर किया है अभी तक उस पर भी tax लगेगा क्या? तो अगर आप इसको जो है profit में बुक किए हैं, profit में ट्रांसफर किए हैं, मतलब कि आप आखिर कोई भी इसमें जो है जो भी indian एक्सचेंज उस पर जो है अपना पचास हज़ार या एक लाख ट्रांसफर किए होंगे, उसके बाद उस पर ट्रेड लिए होंगे, फिर उसको जो है विड्रॉ कर रहे होंगे, तो उस पर अगर आपको profit हुआ है तो उस पर आपको tax देना पड़ेगा। यहाँ पे वसीम जी का सेम वही क्वेश्चन है कि अगर हम जो है एक साल पहले कोई कॉइन बाय करके रखें उसमें profit में है तो क्या हम एक अप्रैल के बाद जब उसको जो है सेल करेंगे तो उस पर हमको profit पे 30% tax देना पड़ेगा। तो आपसे यही कहूँगा कि हाँ दोस्तों इस पर आपको tax देना पड़ेगा, लेकिन मैं वही कहूँगा कि tax अगर आप बचाना चाहते हैं तो अगर आप 2.5 लाख 5 लाख के अंदर जो स्लैब अभी जो स्लैब बना हुआ है, ठीक है, हो सकता है कि आपका अमाउंट इतना हो कि जो अभी स्लैब रेट है, अभी आप स्लैब रेट के हिसाब से tax पेमेंट कर सकते हैं, मतलब कि 5 लाख 10 लाख के आसपास है तो शायद 20% और 10% के आसपास जो है tax पेमेंट करना होता है, ठीक है। तो अगर आप इसके पहले जो है इसको सेल करके जो है profit बुक करते हैं तो आपको जो है इतना परसेंट tax पेमेंट करना पड़ेगा। वही अगर आप जो है 1 अप्रैल के बाद tax पेमेंट सॉरी profit बुक करेंगे तो उस पर आपको जो है फ्लैट 30% tax पेमेंट करना पड़ेगा, इसमें आपका कोई भी स्लैब काम नहीं करेगा, ठीक है। तो इस चीज़ को आप जो है अच्छे से समझ जाइए। बाकी जिन लोग का जो है 10 लाख या 12 लाख या 15 लाख के ऊपर है तो उनको तो अभी भी जो है 30% tax पेमेंट करना है और बाद में भी 30% tax पेमेंट करना, तो उनके लिए कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, ठीक है। बाकी यहाँ पे नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, if I sell all crypto before 1 April and buy again after 1 April, do I have to pay 30% tax for it? तो सेम वही क्वेश्चन है, आप अगर 1 अप्रैल के पहले जो है सारे cryptocurrency सेल करते हैं, अगर आप profit में है और अभी के जो है tax स्लैब रेट में आते हैं तब आपको tax पेमेंट करना पड़ेगा, अगर नहीं आते हैं तो tax पेमेंट करने की जरूरत नहीं है, loss में है तब भी कोई जरूरत नहीं है। बाकी इसके बाद जब भी आप जो है 1 अप्रैल के बाद कोई cryptocurrency बाई कर रहे हैं और उसको सेल कर रहे हैं, profit में आएंगे तो उस पर आपको tax पेमेंट करना पड़ेगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों, ये बहुत ही सही क्वेश्चन है, आप इसको ध्यान दीजिए। जो लोग पूछ रहे थे कि आ, अगर हमको किसी कॉइन में loss होता है और profit किसी कॉइन में होता है तो उस पर हम किस तरह से tax पेमेंट करेंगे, तो यहाँ पे इन्होंने बहुत अच्छे से जो है क्वेश्चन किया है। मैं बताना चाहूँगा कि अगर आपके पास जो है तीन सौ रुपये है, ठीक है, और तीन सौ रुपये में सौ सौ रुपये आप जो है तीन कॉइन में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, ठीक है, और दो कॉइन में आपको loss हो जाता है और एक कॉइन में आपको जो है पच्चीस रुपये का profit हो जाता है, मतलब ये ऊपर का जो दो कॉइन है इसमें आपको loss हो रहा है जब आप उसको जो है सेल किए हैं, और तीसरे कॉइन में आपको profit हो जाता है, तो आपको जो है किस प्रकार tax पेमेंट करना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर आपको जो है इन ऊपर वाले दो ट्रेड में loss होता है तब आप इस loss को भूल जाइए, उससे कोई मतलब नहीं है गवर्नमेंट को। लेकिन अगर आपको जो है इस पे पच्चीस परसेंट के करीब या दस परसेंट के करीब profit होता है तो इस थर्ड वाले ट्रेड पे आपको जो है तीस परसेंट के करीब tax पेमेंट करना पड़ेगा, ठीक है। सिंपल सा आप समझ लीजिए, आप भले जो है बिटकॉइन में ही ट्रेड कर रहे हैं और बिटकॉइन में आपको जो है पहला जब आपने ट्रेड लिया उसमें आपको जो है दस परसेंट का loss हुआ, तब गवर्नमेंट को कोई मतलब नहीं है। वहीं सेकंड ट्रेड अब आप जब ओपन कर रहे हैं उस पर आपको दस परसेंट का profit होता है, उस पर आपको जो है थर्टी परसेंट tax पेमेंट करना पड़ेगा। गवर्नमेंट को profit से मतलब है, loss से मतलब नहीं है। इस यहाँ पे मोहित जी का क्वेश्चन है, सर अगर मैं लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करता हूँ और प्राइस बार बार इंक्रीज होती रही तो tax कब कटेगा? तो मोहित जी फिर कंफ्यूज मत होइए, आप कोई भी कॉइन जब भी बाई कर रहे हैं बाई कर लीजिए, ठीक है, एक अप्रैल के बाद अभी जो भी बाई किए हैं, और जब आप सेल करेंगे तो अपना बाइंग और सेलिंग जब प्राइस अगर आप profit में जा रहे हैं तो उस समय आप जो है tax पेमेंट करेंगे। आप चाहे एक साल होल्ड कर लीजिए, दो साल होल्ड कर लीजिए, तीन साल होल्ड कर लीजिए, जब तक आप जो है उसको जो है सेल नहीं करते तब तक आपको जो है tax देने की जरूरत नहीं। सेम यहाँ पे निजाम अली जी का भी क्वेश्चन है कि हम दो तीन साल तक होल्ड अगर करना चाहते हैं तो क्या हमको जो हर फाइनेंशियल ईयर पे tax पेमेंट करना पड़ेगा या सेल करेंगे तभी हमको जो है tax पेमेंट करना? तो जब आप सेल करेंगे तभी आप जो है tax पेमेंट करेंगे, अगर आप होल्ड करके रखें तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ये सारे क्वेश्चन दोस्तों, एक और यहाँ पे जो है मैं आप लोगों को बात बताना चाहूंगा कि अगर आप जो है कोई cryptocurrency होल्ड करके रखे हुए हैं अभी, ठीक है, तो आप जब भी income tax रिटर्न फाइल करेंगे इस बार तो वहां पे आप जो है एज ए एसेट्स भी दिखाता है भाई आपके पास कौन कौन से एसेट्स हैं, तो वहाँ पे आप जो भी cryptocurrency अभी होल्ड करके रखे हैं उसको वहाँ पे जो है जरूर से दिखाएगा कि आपने जो है इतना cryptocurrency अभी होल्ड करके रखा हुआ है, ठीक है। आप जब भी profit में आएंगे तब आप जो है tax पेमेंट करेंगे, लेकिन अपना जो भी cryptocurrency आपने कहीं भी होल्ड करके रखा है, चाहे ट्रस्ट वॉलेट पे, चाहे जो है लेजर वॉलेट में, चाहे आप जो है डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज या जो है फॉरेन एक्सचेंज, कहीं भी आपने होल्ड करके रखा है तो उसको जो है आप एज ए एसेट जो है जरूर दिखा के रखिएगा कि इतना जो है crypto एसेट्स होल्ड करके रखें कि इन फ्यूचर जो है अगर आप मान लेते हैं किसी भी ट्रेड पे tax पेमेंट नहीं कर पाए हैं तो कम से कम गवर्नमेंट जो है इसके ऊपर कोई बड़ा एक्शन नहीं लेगी, क्योंकि आपने जो है अपना जो है जो भी एसेट्स है वो जो है दिखाया है, ठीक है। बाकी 1% tds को लेके बहुत सारे लोग अभी भी कंफ्यूज है, तो मैं आपसे कहूंगा थोड़ा सा आप लोग वेट कर लीजिए, ये जो है 1 जुलाई से एप्लीकेबल होगा, तो इसमें बहुत सारी चीजें चेंज होने वाली हैं, ठीक है। इसमें जो है अभी जो भी हम लोग करेंगे वो प्रेडिक्शन करेंगे, भाई ऐसा होगा वैसा होगा वैसा होगा, लेकिन मेन मुद्दा यह है कि ये जो 1% एवरी ट्रेड पे जो देना है tds, ये जो जिस भी एक्सचेंज मान लेते बस ओनली indian एक्सचेंज अगर इसको जो है अप्लाई करती है या जो indian एक्सचेंज को जो है इस चीज़ को जो है अपने ऊपर लागू करना है तो किस प्रकार से करेगी ये भी जो है देखने वाली बात होगी। तो थोड़ा सा आप लोग वेट कर लीजिए, ये 1% tds के बारे में जो है अभी ज़्यादा विचार करने की जरूरत नहीं है। जब तक जो है सामने रूल नहीं आ जाता है तब तक आपको इधर उधर की बातों पर ध्यान देने की जरूरत नहीं है, ठीक है। बाकी यही इन्फॉर्मेशन है दोस्तों, उम्मीद है कि आपको जो है ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। इसके अलावा भी अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो कमेंट करिएगा, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा। और सुबह मैंने आप लोगों को जो है एक वीडियो जो है अपलोड किया है, इस वीडियो को जाकर देखिए, बहुत ही अच्छा लगा। यहाँ पर जो प्रियंका चतुर्वेदी जी ने जो है बहुत ही अच्छी बात जो है crypto से रिलेटेड की है, जो कि हमारे मन में और सबके मन में जितने लोग crypto ट्रेडिंग करते हैं सबके मन में ये बातें हैं, लेकिन बात वही है कि गवर्नमेंट तक ये चीज़ें नहीं पहुँच पा रही हैं और गवर्नमेंट तक ये जो बातें इन्होंने बोली है अगर पहुँचती है तो कहीं ना कहीं जो है बहुत ही अच्छा फ्यूचर हो सकता है crypto का अपने india में। बाकी जो वर्ल्ड वाइड लोग जो कंट्री जो है अडॉप्ट कर रही हैं, बहुत सारी चीज़ें लेके आ रही हैं। दुबई में आप लोग देख ही रहोगे कितनी जो चीज़ें बिटकॉइन से रिलेटेड या ब्लॉकचेन से रिलेटेड चल रही हैं। तो अपनी जो india है, indian गवर्नमेंट है, ये इस चीज़ से जो है पीछे ना रह जाए और हमारी गवर्नमेंट भी जो है इससे रिलेटेड जो है कुछ जो है अच्छी चीज़ें सोचे और इस टेक्नोलॉजी को जो है समझे, ठीक है। बाकी अगर आपने हमारे Twitter अकाउंट को फॉलो करके नहीं रखा है तो इसको भी जाके आप लोग फॉलो कर लीजिए। अभी जो है 12,000 फॉलोअर्स जल्दी होने वाले हैं, तो मुझे उम्मीद है कि आप लोग जो है इस वीडियो के बाद जो है इसको पूरा कर लेंगे। और हमारा जो Telegram अकाउंट है इसको भी जाके आप ज्वाइन कर लीजिएगा, इसका भी लिंक आप लोग को नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो में अभी के लिए बस इतना ही। जय हिंद।